अमरोहा के थाना नौगावां सादात के ग्राम बीना में एक दिल दहला देने वाला मामला सामने आया है, जहां पर फिरौती नहीं मिलने पर अपहरणकर्ताओं ने 5 साल के मासूम बच्चे की हत्या कर दी और शव को मस्जिद के ऊपर बने गुंबद पर फेंक दिया। आपको बता दें कि बीते दिन 5 साल के बच्चे ताबिश का अपहरण हो गया था, जिसके बाद बच्चे के परिजनों को एक चिट्ठी मिली थी, जिसमें अपहरणकर्ताओं ने 30 लाख की फिरौती की मांग की थी। साथ ही अपहरणकर्ताओं ने साफ तौर पर धमकी दी थी कि इस मामले में अगर पुलिस को बताया गया तो बच्चे की हत्या कर दी जाएगी। वहीं सुबह अचानक बच्चे का शव घर के कुछ दूरी पर बने मस्जिद के छत पर बने गुंबद में मिलने से पूरे क्षेत्र में सनसनी फैल गई। हजारों की संख्या में लोग घटनास्थल पर जमा हो गए। मासूम का शव मिलने से परिवार में कोहराम मच गया। परिजनों का रो रो कर बुरा हाल है।
उसको जो है शाम अगवा कर लिया था 7, 6:30 और 7 के बीच में। और जी इसमें पता नहीं था, लेकिन उसमें एक हमें पर्चा मिला जिसमें 30 लाख रुपए की डिमांड थी और ये कहा था कि कोई चालाकी, कोई कुछ नहीं करना और पुलिस को इन्फॉर्मेशन नहीं देनी है और ये 30 लाख रुपए फरीदी गेट पर रखने हैं।
तो अगवा किसने करा, आपको कुछ पता लगा था? जी।
वहीं घटना की सूचना मिलने के बाद पुलिस मौके पर पहुंची और घटनास्थल का डॉग स्क्वाड के साथ दौरा कर जरूरी साक्ष्य जुटाए गए। एसपी सुनीति ने बताया कि तमाम पहलुओं पर बारीकी से जांच हो रही है।
देखिए, ऐसा है, ये थाना नौगावां सादात में बीलना गांव में कल शाम को करीब 7 बजे के आसपास ये बच्चा अपने घर के पास खेल रहा था और उसके बाद परिवार वालों को नहीं दिखा, तो तत्काल उन्होंने ढूंढ शुरू कर दी थी और करीब 12, 12:15 के आसपास वो लोगों ने पुलिस अप्रोच किया। तत्काल उसमें एक मुकदमा पंजीकृत कर लिया गया था और हम लोगों ने 4 टीम का गठन करके वहाँ पे आसपास सर्च ऑपरेशन और बाकी पूछताछ शुरू कर दी थी। उसी क्रम में जो वादी है उनके घर के करीब 50 मीटर पीछे ही एक मस्जिद है, उस मस्जिद की छत पर आज सुबह उस बच्चे की डेड बॉडी मिली है। अभी हमारी फील्ड यूनिट मौके पर है, डॉग स्क्वाड मौके पर है और एक बार घटनास्थल का एक विस्तृत निरीक्षण किया जा रहा है।
फिलहाल पुलिस ने परिवार वालों के शक पर 2 लोगों को हिरासत में लिया है। उनसे पूछताछ की जा रही है। पुलिस जल्द ही मामले का खुलासा कर आरोपियों को गिरफ्तार करने का दावा कर रही है। Punjab Kesari टीवी के लिए अमरोहा से नदीम अहमद की रिपोर्ट।